कोई बात नहीं सेन्यूरिटा कोई बात नहीं बड़े बड़े देशों में ऐसी छोटी छोटी बाते हैं होती रहती हैं हे दोस्तो आज हम बात करेंगे बॉलिवुड के बास्ता सारुक खान की जिन्होंने अपने एक्टिंग करियर की सुरुवाद छोटे परदे के सीरियल फोजी से की थी और अब वो हिंदी फिल्म इनिस्ट्री पर राज करते हैं उनका आइकोनिक पोज हाथ खुलने वाला और ककक किरन वाला डायलाग तो आप सबको यादी होगा लेकिन क्या आप जानते हैं कि डर फिल्म के इस डायलाग के पीछे की असली कहानी क्या है 31 साल बाद जुही चावला ने इसके पीछे की सच्चाई रिवील की है इसारके की वो फिल्म जिसने उन्हें रातो रात इस्टार बना दिया था 1993 में रिलीज हुई थी डर फिल्म का डायलाग आई लव यू ककक किरन इतना फेमस हो गया था कि बॉलीवुड का एक आईकोनिक डायलाग बन गया अब गुजराच Chamber of Commerce and Industry के एक इवेंट में बात करते हुए जोही चावला ने इसके पीछे के स्टोरी सेयर की है जोही ने बताया मैंने नोटिस नहीं किया था लेकिन सारुक हर चीज को एब्सॉर्ब करते थे यस जी थोड़ा हकलाते थे और सारुक ने ये वहीं से पिक किया था जोही ने कहा सारुक ने बोला कि मैं इसे फिल्म में यूज करूंगा और वहां से उन्होंने ये श्टार्ट किया किरान वाला डायलाग हकलाते हुए बोलना डर फिल्म के डायरेक्टर यस चोपड़ा थे और ये फिल्म यस राज़ फिल्म के बैनर तले बनी थी इसमें सारुक को जोही से प्यार हो जाता है और वो हर जगे उसका पीछा करते हैं अपने प्यार को पाने के लिए वो हिंसा का रास्ता अपनाते हैं जो ही की साधी सनी देवल से होने वाली थी लेकिन सारुक का कैरेक्टर आखरी तक ही रिस्ता तोड़ने की कोशिस करता है इस फिल्म में सारुक ने पहली बार एंटी हीरो का रोल प्ले किया था तो दोस्तो ये थी डर के आईकॉनिक डैलाउग की कहानी अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, कमेंट करें और सेयर करें और हाँ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें